हे गाइस, बिल्कुल जी मैं आ चुकी हूँ लाइव। अब जल्दी से आप लोग लाइव आ जाइए जी। खुशी है, सोनाली है, यहाँ पे सभी लोग लाइव आ जाइए। बिल्कुल जी बिल्कुल, आपका वेलकम हमारे प्लेटफॉर्म पे। और हम करते हैं आज की इस क्लास को स्टार्ट। जी हाँ, अब हम करते हैं आज की इस क्लास को स्टार्ट। ठीक है गाइस, सब लोग यहाँ पे आ चुके हैं। चलिए तो गाइस बिल्कुल आप सबका वेलकम हमारे प्लेटफॉर्म पर। इस वेलकम के साथ गाइस हम लोग आज क्या पढ़ने जा रहे हैं, तो जैसा कि आपको टैगलाइन पता है कि हम लोग आज पढ़ने जा रहे हैं scientific name of animals including birds. जी हाँ माय डियर, आज हम लोग जो पढ़ने जा रहे हैं उसमें एनिमल्स और बर्ड्स दोनों के साइंटिफिक नेम है। और आपको पता है, चाहे आप CDS की तैयारी करें, चाहे आप कोई भी एग्जाम की तैयारी करें, चाहे आप बीएसएफ की करें, चाहे आर्मी की करें, चाहे वाई ग्रुप की पढ़ें, ये साइंटिफिक नेम हमेशा से एग्जाम्स में आते हैं। तो क्या आप लोग तैयार हैं? क्या आप लोग तैयार हैं? भावना चौधरी है, सोनाली है, खुशी है, सब लोग यहीं पे हैं। सो क्या आप लोग तैयार हैं? फिर हम करें क्लास को स्टार्ट आज की। यस मैम, चलिए जी। तो गाइज आज की इस क्लास को, शानदार क्लास को स्टार्ट करते हैं। और आज तो हम पूरा जंगल में घूमने चले गए हैं ना। जी हाँ, तो गाइज यहाँ पे मैं आपके उन एनिमल्स के और उन बर्ड्स के नाम लाई हूँ जो हमेशा से आपके एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। सबसे पहला जी हाँ, डॉग। डॉग को हम क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं बेस्ट फ्रेंड ऑफ ह्यूमन। को बोला जाता है बेस्ट फ्रेंड ऑफ ह्यूमन। जी हाँ, इंसान का एक जानवरों में सबसे अच्छा जो जानवर वाला दोस्त है वो क्या होता है मेरे बच्चा? वो होता है आप लोगों का डॉग। तो डॉग का नाम क्या होता है? कैनी ल्यूपस फैमिलैरिस। जी हाँ, जो हमारा डॉग होता है इसका साइंटिफिक नेम होता है कैनिस ल्यूपस फैमिलैरिस। अब बात करते हैं बिल्ली मौसी की। तो बिल्ली मौसी आपको घूर के देख रही है कि मैं देख रही हूँ कि बच्चे लाइव नहीं आए। जी हाँ, बिल्ली मौसी एकदम घूर के आपको देख रही है और कह रही है कि अब मैं पंजा मारने वाली हूँ। बिल्ली का साइंटिफिक नेम होता है फेलिस कैटस। क्या होता है? फेलिट, फेलिस कैटस। जी हाँ, हॉर्स। हॉर्स के बारे में एक बहुत ही अजीब और गरीब बात है कि ये स्टैंडिंग पोजीशन में ही सो जाता है। जी हाँ, घोड़े को सोने के लिए बैठने की नीड नहीं है। जी हाँ, ये स्टैंडिंग पोजीशन में ही क्या कर जाता है? सो जाता है। मैम ये तो कुछ अमेजिंग फैक्ट है। जी हाँ गाइस, आज आप अमेजिंग फैक्ट भी पढ़ेंगे और साथ में साइंटिफिक नेम भी पढ़ने वाले हैं। तो घोड़े के बारे में एक बहुत स्पेशल बात कहते हैं कि घोड़ा खड़े खड़े ही सो जाता है और हमें तो सोने के लिए बिल्कुल आराम से पैर फैला के बेड चाहिए, लेकिन इसे कोई बेड की नीड नहीं होती। ठीक है बच्चा, यूकस फेरस कैबेलस। जी हाँ, यूकस फेरस कैबेलस घोड़े का साइंटिफिक नेम होता है।
आगे चलते हैं। जी हाँ, आगे है हमारे लोयन के बारे में। जी हाँ, आगे है किसके बारे में मेरे बच्चा? लोयन के बारे में, ठीक है। My dear, लोयन जो होता है उससे तेज तो भागता है हमारा चीता, लेकिन लोयन को हम क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं किंग ऑफ जंगल। जी हाँ, लोयन को बोलते क्या बच्चा? जंगल का राजा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जंगल का राजा। इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है? पैंथेरा लियो। क्या होता है मेरे बच्चा? पैंथेरा लियो इसका साइंटिफिक नेम होता है, ठीक है, बिल्कुल जी। चलिए अब बात करते हैं पैंथेरा टिग्रिस की। जी हाँ, पैंथेरा टिग्रिस my dear, ये है चीते का साइंटिफिक नेम। क्या है मेरे बच्चा? चीते का साइंटिफिक नेम। बच्चा अब हम बात करेंगे जरा लियोपार्ड की, तो ये है पैंथेरा पैराडस। यानी कि आप लोग देख सकते हैं कि ये सब एक ही फैमिली के हैं, बस आगे जाके इनकी क्लासेस क्या हो गई, अलग-अलग हो गई। जी हाँ, ये एक ही फैमिली के हैं बट इनकी क्लासेस क्या हो गई, अलग-अलग। बच्चा ये इलाका लियोपार्ड का है, ये इलाका टाइगर का है, ये इलाका लॉयन का है, तो ये अपने अपने एरियाज को डिस्ट्रीब्यूट कैसे करते हैं? मेरा क्वेश्चन है कि ये अपने अपने एरियाज को कैसे बनाते हैं कि ये मेरा इलाका है, ये मेरा इलाका, ये मेरा इलाका। डॉगीज भी ऐसे ही, देखा है आपने कभी देखा होगा गली में दूसरे मोहल्ले का कुत्ता आएगा तो सारे कुत्ते क्या करते हैं, भौं करने लग जाएंगे, है ना। जैसे कि इंडिया में कोई पाकिस्तानी आ गया हो। एग्जैक्टली बच्चा होता क्या है, ये अपने यूरिन के माध्यम से, जी हाँ, ये अपने यूरिन को स्प्रेड करके अपने एरिए को क्या करते हैं, कैप्चर करते हैं, ठीक है। इनके जहां तक इनके यूरिन की स्मेल है वो इनका एरिया, उसके बाद किसी और का मोहल्ला बन जाता है। तो ये थे इनके साइंटिफिक नेम। टाइगर का बहुत बार एग्जाम्स में साइंटिफिक नेम आ चुका है, ठीक है। अब हम चलते हैं आगे, तो अब हम पढ़ेंगे बच्चा यहाँ पे और प्यारे प्यारे साइंटिफिक नेम। पहला पढ़ेंगे भालू का, ठीक है। तो भालू का साइंटिफिक नेम क्या है बच्चा? यूर्सीडे। जी हाँ, यूर्सीडे जो है वो भालू का साइंटिफिक नेम है। ब्लैक बक, जी हाँ, काला हिरन है ना, जी हाँ बिल्कुल जी, ब्लैक बक। अगर हम बात करें ब्लैक बक की, तो ब्लैक बक का जो साइंटिफिक नेम है वो है आपका एंटी एंटीलोप। जी हाँ बच्चा, एंटीलोप सर्विकैप्रा। जी हाँ, एंटीलोप सर्विकैप्रा जो है ये आपके ब्लैक बक का है। डियर का पूछा गया था वाई ग्रुप के अंदर, वाई ग्रुप के अंदर डियर का साइंटिफिक नेम पूछा गया था, वो है आपका सर्वेडे। जी हाँ, क्या नाम है मेरे बच्चा? डियर का साइंटिफिक नेम है आपका सर्वेडे। क्या नाम है मेरे बच्चा? सर्वेडे। अब चलते हैं नेक्स्ट पे, तो अब हम पढ़ेंगे और प्यारे प्यारे इन जानवरों के नाम। तो पहला है आपका गैजेले। गैजेले का साइंटिफिक नेम होता है गैजेला। जी हाँ, गैजेले का साइंटिफिक नेम क्या होता है मेरे बच्चा? गैजेला होता है, ठीक है। नील गाय बच्चा बहुत डेंजरस होती है और ये इंसान को मार डालती है। जी हाँ, नील गाय इंसान को मार डालती है। बोसेलाफस, जी हाँ, बोसेल्फस, जी हाँ, बोसेल्फस ट्रैगो कैमेलस, बोसेल्फस ट्रैगो ट्रैकोगा कैमलस, ठीक है। तो बच्चा ये आपकी नील गाय का साइंटिफिक नेम। जी हाँ, अब हम बात करेंगे शीप ऑफ डेजर्ट की। अब हम बात करेंगे शीप ऑफ डेजर्ट की। तो मेरे बच्चा शीप ऑफ डेजर्ट जो होता है उसका नाम होता है कैमल, और कैमल को हम क्या बोलते हैं? कैमेलस बोलते हैं। आप लोगों से मैंने वादा किया है कि मैं पूरी स्टैटिक आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाऊंगी, और वही फ्री ऑफ कॉस्ट मैं आपको पूरी केमिस्ट्री पढ़ा रही हूँ। अब मेरी बस इतनी सी गुजारिश है कि आप लोग सेशन को लाइक एंड शेयर करें। सोनाली है, अरविंद है, शिवम है, ठीक है। मैम बीएसएफ आरओआरएम का पेपर कब तक होगा? गाइस मैंने बोल दिया है कि आपका आरओआरएम का जो पेपर है वो लास्ट ईयर की तरह नवंबर अक्टूबर में ही जाएगा। जी हाँ, बीएसएफ आरओआरएम का जो एग्जाम है वो लास्ट ईयर की तरह नवंबर अक्टूबर तक ही जाएगा। तो guys you have more time to do more practice, ठीक है। चलिए जी, ओके गाइस, अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। ओहो, सेकंड लार्जेस्ट मैमल इन तीनों में से कौन सा है? जी हाँ बच्चा, सेकंड लार्जेस्ट मैमल इन तीनों में से कौन सा है? नाम बताओ जल्दी से। सेकंड लार्जेस्ट मैमल इन तीनों में से कौन सा है? नाम बताओ जल्दी से, कमेंट बॉक्स के अंदर नाम बताइए सेकंड लार्जेस्ट मैमल। तो एलिफेंट को क्या बोलते हैं? सेकंड लार्जेस्ट मैमल। दुनिया का दूसरा बड़ा स्तनधारी जो है वो हाथी है। हाथी के दांत खाने के और दिखाने के ओर, जो हाथी के लंबे लंबे दांत है, ये इंसाइजर है, कैनाइन है, क्या है? तो ये हमें दिखते तो बहुत शार्प है, लेकिन ये क्या होते हैं मेरे बच्चा? इंसाइजर होते हैं। क्या होते हैं मेरे बच्चा? इंसाइजर, इंसाइजर होते हैं, ठीक है। चलिए जी, हाथी के इतने बड़े बड़े कान क्यों होते हैं? हाथी के इतने बड़े बड़े कान क्यों होते हैं मेरे बच्चा? जो हाथी होता है यह बहुत ही विशाल जानवर होता है, ठीक है। तो हाथी के जो बड़े बड़े कान होते हैं ये इसलिए होते हैं ताकि अपने कानों से अपनी हवा कर सके। एक दिन में हाथी कितना किलो खा जाता है? एक दिन में हाथी लगभग, एक हाथी की खुराक एक दिन में कितने किलो खाना खाने की है? कम से कम हाथी को कितना किलो खाना चाहिए खान जिंदा रहने के लिए? पचास किलो। पचास किलो खाना एक हाथी को कम से कम जिंदा रहने के लिए चाहिए। फिर है लंगूर। लंगूर की खास बात क्या है? लंगूर की खास बात होती है उसकी पूंछ में। जी हाँ, इसकी हाइट से बड़ी इसकी क्या होती है? पूंछ। और जितने भी बंदर हैं वो लंगूर से डरते हैं। लंगूर का साइंटिफिक नेम क्या है बच्चा? सेमनोपिथिकस। जी हाँ, सेमनोपिथिकस जो है ये आपके लंगूर का साइंटिफिक नेम है। फिर आएगा बच्चा मैक्यू। ये जो है ये आपके नॉर्थन इंडिया में देखने को मिलता है। जी हाँ, नॉर्थन इंडिया में, जी हाँ, नॉर्थन इंडिया के जंगलों में ये देखने को मिलता है मैक्यू। इसको हम बोलते हैं मैकेया। क्या बोलते हैं मेरे बच्चा? मैकेया बोलते हैं इसको, मैक्यू बोलते हैं। इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है मेरे बच्चा? मैकेया होता है, ठीक है। मैम हम भी, नीतीश भी, ओ माय गॉड। चलिए जी, हाँ बिल्कुल बिल्कुल। चलिए जी आगे देखते हैं, आगे क्या है।
आगे हम लोग पढ़ते हैं किसके बारे में, वाओ, जी हाँ, जो एक ऐसा जानवर जो कि बैम्बू खाता है, इनमें से कोई एक ऐसा जानवर है जो कि दुनिया की सबसे लंबी घास बैम्बू खाना बहुत ज्यादा पसंद करता है। तो कौन सा ऐसा जानवर है जिसे बैम्बू खाना बहुत पसंद है, बताइए जल्दी से। किस जानवर को बैम्बू खाना बहुत ज्यादा पसंद है? तो बच्चा वो है आपका पांडा। जी हाँ, पांडा जो होते हैं ये बेसिकली बच्चा आपके कोल्ड इलाके में पाए जाते हैं। इनका फेवरेट खाना होता है बैम्बू। जी हाँ, बैम्बू इनको बहुत पसंद है, है ना, पांडास को बैम्बू बहुत पसंद है। हालांकि कुंफू पांडा मूवी में हमने क्या देखा था, कुंफू पांडा मूवी में हमने देखा कि पांडा को डम्पलिंग बहुत पसंद है। इंडिया में हो बोलो मोमोज, क्या बोलो मोमोज, लेकिन फॉरेन में जाके क्या हो जाएगा, वो डम्पलिंग हो जाएगा। रेड पांडा, रेड पांडा का नाम होता है एल्यूरस फुलजेंस। क्या होता है मेरे बच्चा, एल्यूरस फुलजेंस आपके रेड पांडा का नाम है। फिर है राइनोसोर्स। जी हाँ, फिर क्या है मेरे बच्चा, राइनोसोर्स, है ना, इसका एक सींग होता है। राइनोसोर्स जो होता है जब ये अपने साथी राइनोसोर्स से बात करता है तो बात करने के लिए ये बिलो फाइव हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी का यूज करते हैं। जी हाँ, हमें लगता है कि ये क्या कर रहे हैं, अपना सर ऐसे ऐसे क्यों हिला रहे हैं, ये सर नहीं हिलाते, जैसे हम इंसान अपनी बात करते हैं ऐसे ही इनकी बात करने की जो फ्रीक्वेंसी है, जी हाँ, इनकी बात करने की जो फ्रीक्वेंसी है उसकी फ्रीक्वेंसी की पावर कितनी है, लगभग पांच हर्ट्ज के अराउंड है, ठीक है। जी हाँ, और राइनोसोर्स का साइंटिफिक नेम आपके आगे लिखा है बच्चा राइनोसेरोटिडे। जी हाँ, क्या लिखा है बच्चा, राइनोसेरोटिडे इसका साइंटिफिक नेम है। अब हम बात पढ़ेंगे बच्चा हाइना का। हाइना का साइंटिफिक नेम क्या होता है बच्चा, हाइनिडे। क्या होता है, हाइनिडे इसका साइंटिफिक नेम होता है। आगे चलते हैं, ओ माय गॉड, आगे हम किसके बारे में पढ़ेंगे बच्चा, वाइल्ड ऐश। अब ये क्या है मेरे बच्चा, इसी को हम बोलेंगे डोंकी। क्या बोलेंगे मेरे बच्चा, डोंकी बोलेंगे। क्या बोलेंगे, डोंकी, है ना। तो जो डोंकी होता है, जो गधा होता है, इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है, यूक-, यूकियस, जी हाँ, यूकस हेमिनस। जी हाँ, क्या होता है मेरे बच्चा, यूकस हेमिनस इसका साइंटिफिक नेम होता है। वाइल्ड बियर, जी हाँ, वाइल्ड बियर नहीं, सॉरी, इसका ये है बच्चा आपका वाइल्ड पिग, जिसको बोलते हैं जंगली सुअर। ये है आपका वाइल्ड बोर, जिसको जंगली सुअर कहते हैं। इसका नाम होता है सुस सर्कोफा, सुस सुस स्क्रोफा, ठीक है। चलिए अब हम बात करेंगे शीप की। बच्चा शीप के बालों से क्या बनाई जाती है, वूल बनाई जाती है। शीप के बालों से वूल बनाई जाती है, इसको बोलते हैं ओविस एरिस। ये एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। जी हाँ, ये एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है कि बच्चा शीप का साइंटिफिक नेम क्या होता है, तो लिखेंगे ओविस एरिस। क्या लिखेंगे, ओविस एरिस लिखेंगे। चलिए आगे देखते हैं, ओ हो हो, आगे बहुत प्यारा आ गया है। अब आया है डोमेस्टिक पिग। तो डोमेस्टिक पिग का क्या है साइंटिफिक नेम, जल्दी से बताओ। डोमेस्टिक पिग का साइंटिफिक नेम क्या दिख रहा है बच्चा? सुस स्कोरफा तो यहाँ पे भी दिख रहा है। उसके साथ क्या लिखेंगे बच्चा? डोमेस्टिस्कस। क्या लिखेंगे? डोमेस्टिस्कस। यानी कि बच्चा ये और आपका जो जंगली सुअर है इनका कुछ कुछ नाम सेम है, बस जो हमारे पालतू है उनमें डोमेस्टिस्कस लगाएंगे। क्या लगाएंगे बच्चा? डोमेस्टिस्कस हम लोग लगा देंगे। अब हम बात करेंगे गोट की। बच्चा बकरी के, बकरी का दूध कौन सी बीमारी खत्म करने के लिए लोग पीते हैं? जी हाँ, बकरी का दूध कौन सी बीमारी खत्म करने के लिए पीते हैं, बताइए सभी लोग। जी हाँ, बकरी का दूध कौन सी बीमारी खत्म करने के लिए लोग पीते हैं, बताओ जी राइट आंसर क्या जाएगा? जी हाँ, बकरी का दूध जो होता है वो डेंगू में पिलाया जाता है, क्योंकि बकरी के दूध से जो हमारे प्लेटलेट्स होते हैं वो जल्दी से क्या हो जाते हैं मेरे बच्चा, बनने चालू हो जाते हैं। ठीक है, बिल्कुल जी। अब आ गया डोंकी। मैम डोंकी तो हमने यहाँ पर ही पढ़ा था, डोंकी हमारा यहाँ पर भी आ गया है ना। अब इन दोनों डोंकी में क्या अंतर है? यह है आपका वाइल्ड वाला, क्या है मेरे बच्चा? वाइल्ड वाला, जिसको आप खच्चर भी बोलते हैं। क्या बोल देते हैं मेरे बच्चा? खच्चर। जी हाँ, खच्चर के बारे में आप एक बात लिख लीजिए, खच्चर के बारे में आप एक बात लिख लो, मैं यहाँ पे स्पेस में लिख देती हूँ। खच्चर जो होता है वो हॉर्स और डोंकी का ब्रीड है। जी हाँ, it is the breed of horse and donkey. जब एक गधे को, एक घोड़े को ब्रीड एक साथ किया गया तब आपका खच्चर पैदा, जिसको हम वाइल्ड डोंकी या वाइल्ड ऐश के नाम से भी जानते हैं। और जो हमारा नॉर्मल डोंकी होता है उसका नाम है आपका यहाँ पे यूकस अफ्रीकैनस एसिनस। ठीक है, तो बच्चा वाइल्ड डोंकी है आपके खच्चर। जब आप वैष्णो देवी जाते हैं, जब आप केदारनाथ जाते हैं, तो वहां पे नहीं वो जानवरों को, जानवर होते हैं जिनके ऊपर बैठ के लगता है अरे हम तो बैठ गए घोड़े पे, वो घोड़े नहीं होते, वो एग्जैक्टली क्या होते हैं, खच्चर होते हैं। क्या होते हैं? खच्चर होते हैं। चलो जी आगे चलते हैं। आगे है आपकी मेरे बच्चा वाटर बफेलो, इसी को हम क्या बोलते हैं, वाइल्ड बफेलो भी बोलते हैं। जी हाँ, इसी को बोलते हैं जंगली भैंस। तो जो वाइल्ड बफेलो है इसका नाम क्या है? ब्यूबेलस ब्यूबेलिस। अरे वाह, बड़ा प्यारा नाम है भैंस का, ब्यूबेलस ब्यूबेलिस। क्या नाम है? ब्यूबेलस ब्यूबेलिस। मेरे बच्चा।
मेरे दिमाग में क्वेश्चन आ रहा है कि भैंस और गाय दोनों ही दूध देती हैं, भैंस और गाय दोनों ही दूध देती है, गाय के दूध में क्या पाया जाता है और भैंस के दूध में क्या पाया जाता है, जल्दी से बताइए। जी हाँ, गाय और भैंस दोनों ही दूध देती हैं। गाय के दूध में कौन सा न्यूट्रिएंट ज्यादा होता है और भैंस के दूध में कौन सा न्यूट्रिएंट ज्यादा होता है, जल्दी से बताइए। सोनाली, इंग्लिश, प्रमोद, चलो जी बातें कम करो, कमेंट बॉक्स में आंसर दो। मेरे बच्चा गाय के दूध में क्या पाया जाता है और भैंस के दूध में क्या होता है? जी हाँ, गाय का दूध होता है प्रोटीन का रिसोर्स, किसका? प्रोटीन का। और भैंस के दूध में क्या पाया जाता है? फैट पाया जाता है। क्या पाया जाता है? फैट पाया जाता है। ठीक है, बिल्कुल जी। बच्चा काउ का Scientific Name क्या होता है? काउ का Scientific Name होता है बोस टेरस। क्या होता है मेरे बच्चा? बोस टेरस होता है। अब हम बात करेंगे फाउल की, तो फाउल का Scientific Name होता है गैलस गैलस डोमेस्टिकस। क्या होता है? गैलस गैलस डोमेस्टिकस। ठीक है, आगे देखते हैं। आगे है आपका वोल्फ। जी हाँ, वोल्फ जो है बच्चा, इसी को हम बोलते हैं भेड़िया। ठीक है, भेड़िया इंसान को खा जाता है, ये खून का प्यासा होता है। बच्चा वोल्फ जो है ये कहीं ना कहीं कुत्ते की फैमिली का एक हिस्सा है। वोल्फ का Scientific Name होता है कैनिस ल्यूपस। क्या होता है? कैनिस ल्यूपस। अगली आएगी फॉक्स, इसको क्या बोलते हैं? इंटेलिजेंट एनिमल। जी हाँ, फॉक्स को हम क्या बोलते हैं? फॉक्स को बोलते हैं इंटेलिजेंट एनिमल, क्योंकि ये बहुत ही चालाक होती है ना, कनिंग जिसे कहते हैं, बहुत ही तेज चंट है ना। लड़कियां क्या बोलती हैं? कितनी चंट है ये, तो ये भी क्या है? चंट है। फॉक्स का Scientific Name क्या होता है? वल्पस वल्पस। जी हाँ, फॉक्स का Scientific Name होता है वल्पस वल्पस। अब बात करेंगे क्रोकोडाइल की। यहाँ बताएंगे क्रोकोडाइल का जो हार्ट होता है वो कितने चैम्बर का होता है। आप मुझे बताएंगे क्रोकोडाइल का जो हार्ट होता है वह कितने चैम्बर का होता है, बताइए। जी हाँ, क्रोकोडाइल का जो हार्ट होता है वह कितने चैम्बर का होता है, बताइए मेरे बच्चा। बिल्कुल जी, क्रोकोडाइल हालांकि एक एम्फीबियन है, लेकिन इसका दिल कितने चैम्बर का है मेरे बच्चा? चार चैम्बर का होता है। क्रोकोडाइलस पैलुस्ट्रिस, क्रो, क्रोकोडाइलस पैलुस्ट्रिस इसका Scientific Name होता है। आगे चलते हैं। ये क्वेश्चन आपको याद है ना, ये कहाँ पे आया था? ये CAPF के अंदर आया था। CAPF के अंदर एक क्वेश्चन आया था कि जेबरे का Scientific Name क्या होता है। जल्दी से कमेंट बॉक्स के अंदर बताओ कि जेबरे का Scientific Name क्या होगा, जल्दी से बताइए सभी लोग।
बोलो बच्चा, जेबरे का साइंटिफिक नेम क्या होता है? प्रमोद जी आपको पढ़ना है पढ़ना है, नहीं पढ़ना है यहाँ से क्लास से जाओ, ठीक है। खामा खा बाकी क्लास वालों को परेशान करने की जरूरत नहीं है। गाइस देखिए प्रमोद नाम का बच्चा, इसको प्लीज इग्नोर करो क्योंकि ये फालतू की ना ये स्पैम वाले कमेंट कर रहा है। मैं कुछ नहीं करूंगी, मैं सीधा इसको चैनल से रिमूव कर दूंगी और कुछ नहीं होगा। जी हाँ, एन के चौधरी का बिल्कुल राइट आंसर आ चुका है बच्चा। यहाँ पे जाएगा यूकस क्यूगा, जी हाँ यूकस क्यूगा, यूकस क्यूगा, यूकस क्यूगा जेबरे का साइंटिफिक नेम। अब हम बात करेंगे जिराफ की। जिराफ के लिए हम क्या बोलते हैं बच्चा, इसकी गर्दन बहुत ज्यादा लंबी होती है, ठीक है। जिराफ की क्या, जिराफ की क्या होती है, लॉन्ग नेक होती है। लेकिन बच्चा एक इसकी कमजोरी है, जिराफ की सबसे बड़ी वीकनेस क्या है, जल्दी बताओ। जी हाँ, जो आपका जिराफ है इसकी सबसे बड़ी वीकनेस क्या है, कौन बच्चा बताएगा? जिराफ की सबसे बड़ी वीकनेस क्या होती है? इसके कमजोर पैर। जी हाँ, इसके पैर बहुत कमजोर होते हैं, ठीक है। जिराफ की सबसे बड़ी वीकनेस है कि इसके पैर बहुत ज्यादा कैसे होते हैं मेरे बच्चा, कमजोर होते हैं। कैसे होते हैं? कमजोर होते हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे, आई मम्मी छिपकली आ गई, छिपकली आ गई। लड़कियां जरूर बोलती हैं छिपकली, है ना, बहुत डर लगता है। मैं छिपकली से नहीं डरती, लेकिन मैं चूहों से डरती हूँ, है ना, मेरे को चूहे बड़े गंदे लगते हैं। तो गाइस छिपकली जो है, जो हमारी जिसको हम बोलते हैं लिजार्ड, इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है? हेमी, हेमिडा, जी हाँ, हेमिडा साइटलस फ्लेविवेड्रिस, ठीक है, हेमिडा साइटलस फ्लेविवाइड्रिस, जी हाँ, ये है आपके छिपकली का साइंटिफिक नेम। अब हम बात करेंगे जरा छिपकली के अंदर पाए जाने वाले जहर की। जी हाँ, छिपकली के अंदर पाए जाने वाले जहर की जरा बात करते हैं। सो गाइस, क्या आप मुझे बत-, बता सकते हैं कि छिपकली के अंदर कितना जहर पाया जाता है? जी हाँ, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि छिपकली के अंदर कितना जहर पाया जाता है? बताओ जल्दी से, बोलो मेरे बच्चा, छिपकली के अंदर कितना जहर पाया जाता है, बताइए जल्दी से मेरे बच्चा। यहाँ पर एक मैं आपके डाउट को दूर कर दूं, 95% छिपकली जो होती है वो बिना जहर की होती है। जी हाँ, सिर्फ 5% छिपकलियों में जहर होता है, जिनको हम क्या बोलते हैं, मॉन्स्टर लिजार्ड कहते हैं। क्या कहते हैं? जिनको हम लोग मॉन्स्टर लिजार्ड कहते हैं। जी हाँ, अगर 100% छिपकली की बात करेंगे तो दुनिया में 95% छिपकलियां बिना जहर की हैं। कितने की हैं? बिना जहर की है। सिर्फ 5% छिपकलियों में जहर पाया जाता है। आगे चलो पढ़ते हैं हिप्पोपोटामस। हिप्पोपोटामस का साइंटिफिक नेम क्या होता है? हिप्पोपोटामस एम्फीबियस। कितना प्यारा नाम है ना, हिप्पोपोटामस एम्फीबियस इसका साइंटिफिक नेम होता है। चीता, बच्चा चीता कहते हैं कि इसकी नजरें भी बड़ी तेज होती है, ये भागता भी बहुत तेज है। जी हाँ, इसकी जो आई साइड होती है वह हमसे कितनी होती है बच्चा? लगभग छह गुना ज्यादा। जी हाँ, छह गुना ज्यादा। ये बहुत साफ देखता है। कब? रात में। इसको रात में बहुत अच्छा दिखाई देता है। ये नॉक्चरल होते हैं। नॉक्चरल मतलब क्या होता है? जो रात में शिकार करते हैं। चीते का साइंटिफिक नेम क्या है बच्चा? एकिनोनिक्स, एकिनोनिक्स जुबैटस। ठीक है, अब हम बात करेंगे काला चूहा। तो बच्चा चूहा चाहे काला हो चाहे कोई भी हो, जी हाँ, चूहा चाहे काला हो चाहे कोई सा भी चूहा हो, चूहे का साइंटिफिक नेम रैटस रैटस होता है। जी हाँ, चूहे का बच्चा एक होते हैं चूहे जो बड़े बड़े चूहे होते हैं, एक होती है चूहिया, तो चूहिया अलग होती है, चूहे अलग। जो चूहे होते हैं मेरे बच्चा, इनका साइंटिफिक नेम क्या होता है? रैटस रैटस होता है। आगे चलते हैं, आगे हम क्या पढ़ेंगे? घर में पाई जाने वाली चुईयाएं। जी हाँ, घर में पाई जाने वाली छोटी छोटी चुईयाएं, चुईयाई को हम क्या बोलते हैं? हाउस माउस। इनका नाम होता है मुस मुस्कुलस। क्या होता है? मुस मुस्कुलस होता है। अब हम बात करेंगे रैबिट की। ठीक है बच्चा, रैबिट को गाजर बहुत पसंद है, है ना। रैबिट का साइंटिफिक नेम क्या होता है बच्चा? ओराइक्टोगैलस क्यूनिकुलस, ओरेक्टोगैलस क्यूनिकुलस। अब हम बात करेंगे कोबरा। तो बच्चा कोबरा दो तरीके का होता है, एक है किंग कोबरा, एक है इंडियन कोबरा। ठीक है, इंडियन कोबरा का नाम है नाजा नाजा। CDS में पूछा गया क्वेश्चन है, what is the scientific name of cobra. जी हाँ, कोबरा जो है, जो इंडियन कोबरा है, ये इंडिया के सांपों का बाप है, जिसे हम कहते हैं। सबसे जहरीला जो है वो है इंडिया, इंडिया के इलाकों में इंडियन कोबरा, और ये अधिकतर इंडिया के पास, मतलब इंडिया में, नेपाल में, और यह पाया जाता है बांग्लादेश के अंदर। कहाँ पाया जाएगा? तो बच्चा इन देशों में ये ज्यादा देखने को मिलता है, इंडिया में, नेपाल में और बांग्लादेश में। आगे देखते हैं आगे क्या है, तो आगे है किंग कोबरा। वो था हमारा इंडियन कोबरा। अब हम बात करेंगे किंग कोबरा। जो किंग कोबरा होता है ये पूरे वर्ल्ड में देखा जाता है। किंग कोबरा का नाम अलग है और इंडियन कोबरा का नाम क्या है? अलग है। ठीक है, अगर बात करें बात किंग कोबरा, ओफियोफेगस हना, ओफियोफेगस हना जो है ये किंग कोबरे का नाम है। अब बात करेंगे पानी में पाए जाने वाले सांप की, या फिर जो समुद्र में सांप पाए जाएंगे, सी स्नेक। बच्चा ये गैर जहरीले होते हैं। ये कैसे होते हैं? गैर जहरीले। पानी में जो सांप पाए जाते हैं वो जहरीले नहीं होते। जी हाँ, पानी वाले सांप जहरीले नहीं होते, इनको बोलते हैं हाइड्रोफिने। हाइड्रो मतलब पानी, तो पानी में पाए जाने वाले सांप को हाइड्रोफिने के नाम से हम लोग जानते हैं। अब हम बात करेंगे इंडियन पाइथन, जिसको हम क्या बोलते हैं? अजगर। और अजगर जो होता है ये एक बार में इंसान को, किसी जानवर को निगल लेता है, इसको बोलते हैं पाइथन मोल्यूरस। क्या बोलते हैं गाइस? इसको हम लोग बोलते हैं पाइथन मोल्यूरस, है ना। चलो जी रुको, एक काम करते हैं।
मैं इसको रिमूव कर दूं क्या? एक सेकंड रुको, ठीक है प्रमोद जी, वैसे तो आप रिमूव हो चुके हैं, अगर आप नहीं मानेंगे तो मैं आपको सीधा रिपोर्ट कर दूंगी। हाइड यूजर कर दिया, चलो जी ठीक है, इसको हाइड यूजर कर देंगे, काम खत्म। आप प्रमोद के कोई मैसेज नहीं देख पाएगा, ठीक है। यह बहुत देर से बदतमीजी कर रहे हैं और बदतमीजी मैं रत्ती भर बर्दाश्त नहीं करती। बहुत देर हो गई इनको बदतमीजी से करते हुए, इनको हमने अपने चैनल से रिमूव कर दिया है। अब ये हमारी क्लास नहीं देख पाएंगे। बच्चा गंदे बच्चों से अच्छा है कि हम बच्चों को पढ़ाएं जो कम पढ़े लेकिन अच्छा पढ़े। अब हम बात करेंगे मेरे बच्चा धमात की या फिर रेड स्नेक की। क्या आप लोगों ने कभी ऐसा सांप देखा चूहे की तरह होता है? जी हाँ। क्या आप लोगों ने कभी डिस्कवरी चैनल पे रेड स्नेक देखा है? पहले तो मुझे ये बताओ, क्या आप लोगों ने कभी अपनी लाइफ में मतलब डिस्कवरी पे रेड स्नेक देखा है? जी हाँ, रेड स्नेक जो होता है उनका मुंह चूहे की तरह होता है, ठीक है, और इसको बोलते हैं पाइथस म्यूकोसा। क्या बोलते हैं बच्चा? पाइथियस म्यूकोसा या फिर पिथेस म्यूकोसा इसको बोलते हैं। अब हम बात करेंगे टर्टल की। लॉन्ग लाइफ जीने वाला जानवर, सबसे लंबी उम्र जीने वाला जानवर कौन सा है मेरे बच्चा? वो है टर्टल। टेस्ट, टेस्ट्यूडिने, टेस्ट्यूडिने इसका Scientific Name होता है। तो बड़े ही गजब गजब के Scientific Name होते हैं। चलो जी, तो एनिमल्स के Scientific Name हुए खत्म। अब हम पढ़ेंगे बर्ड्स के Scientific Name. क्या आप लोग तैयार हैं? इशिका, सोनाली चौधरी, गाइस एनिमल्स के जितने भी Scientific Name आपके एग्जाम में आ सकते हैं सारे के सारे हम लोगों ने पढ़ लिए। अब हम बात करेंगे पक्षियों की। किसकी? पक्षियों की। पक्षियों को हम क्या बोलते हैं बच्चा? ये एव्स फाइलम में है। जी हाँ, एग्जैक्टली इनको एव्स, जैसे कि हम लोग, जैसे कि एनिमल्स मैमल्स होते हैं, पक्षी को क्या बोलते हैं? एव्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एव्स। पहला क्वेश्चन, बर्ड्स की स्टडी को क्या कहते हैं? फर्स्ट क्वेश्चन मेरा आप लोगों से क्या है कि बर्ड्स की स्टडी को क्या कहते हैं? जी हाँ, पक्षियों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो गाइस पक्षियों के अध्ययन को बोलते हैं ऑर्निथोलॉजी। क्या बोलते हैं? ऑर्निथोलॉजी। और बच्चा फादर ऑफ ऑर्निथोलॉजी का नाम बताओगे सभी लोग? सोनाली है, चौधरी है, इंग्लिश फॉर यू है। मेरे बच्चा बताइए फादर ऑफ ऑर्निथोलॉजी। जी हाँ, पक्षी विज्ञान के जनक का नाम क्या है? डॉक्टर सलीम अली। क्या है? डॉक्टर सलीम अली, जिनके नाम पे क्या बनी है मेरे बच्चा? सलीम अली बर्ड सेंचुरी बनी है। ठीक है, बिल्कुल जी। चलिए अब हम पढ़ते हैं आगे, अब हम पढ़ते हैं आगे, ठीक है। चलो जी मेरे बच्चा, यहाँ पे सबसे पहले पढ़ेंगे उल्लू। उल्लू के बारे में एक बात क्या है कि ये अपनी गर्दन को पूरा 180 डिग्री रोटेट कर लेता है और इसके पास सिर्फ और सिर्फ क्या पाए जाते हैं?
रोड सेल, इसलिए इसे रात में दिखाई देता है, दिन में दिखाई नहीं देता। बच्चा स्ट्रिगरी फॉर्म्स, जी हाँ, स्ट्री स्ट्रिग, जी हाँ, स्ट्रिगी फॉर्म्स इसका साइंटिफिक नेम होता है। अब हम बात करेंगे भारतीय चिड़िया की। ये चिड़िया हमारे कहाँ दिखती है बच्चा? एशियन, ये हमारी एशियन स्पैरो है। जी हाँ, फॉरेन में नहीं मिलती because it is the Asian sparrow. इसका नाम होता है फेलिस पेसिरिडे, फेलिस पेसिरिडे, ठीक है। अब हम बात करेंगे कौवे की। कौवा जो होता है वो सिर्फ एक आंख से देखता है, कौवा एक आंख से देखता है। कौवे का साइंटिफिक नेम होता है कोर्वस। क्या होता है? कौवे का साइंटिफिक नेम क्या होता है? कौवा, कोर्वस होता है। मैम पेपर टू में जेल पेन का यूज कर सकते हैं? बच्चा पेपर टू में आप मेरी बात माने तो बॉल पेन का यूज करें, बिकॉज बच्चा हमेशा इंस्ट्रक्शन दी जाती है कि बॉल पेन ज़्यादा बेस्ट रहता है, तो आप प्लीज़ पेपर टू में बॉल पेन का ही यूज करें। आगे चलते हैं बच्चा, म्यान है ना, म्यान जिसको मैना बोलते हैं। तो अगर हम मैना की बात करें तो मैना का साइंटिफिक नेम क्या होता है मेरे बच्चा? एक्री एक्रिडोथेरस ट्राइटिस, एक्रिडोथेरस ट्राइटिस। इतने खतरनाक नाम है कि बोलते बोलते आधे वर्ड अंदर मुंह में रह जाते हैं। चलो जी, तोता। तोते के बारे में एक बहुत ही खास बात है, लोग कहते हैं कि तोता हमारी तरह बोलता है, लोग कहते हैं कि तोता हमारी तरह बोलता है, क्या ये सच है? जी हाँ, दुनिया में पाँच परसेंट तोते की ऐसे प्रजाति है जिनको ट्रेंड कराया जाए तो वो इंसान की तरह बोलना चालू कर देते हैं। तोते का साइंटिफिक नेम क्या होता है मेरे बच्चा? ये होता है सिटैक्यूला यूपेट्रिया, ठीक है, जी हाँ, पी साइलेंट है, ये है सिटैक्यूला यूपेट्रिया, ठीक है। और मेरे बच्चा ये CAPF में पूछा गया क्वेश्चन है कि पैरेट का साइंटिफिक नेम क्या होता है। अब बात करेंगे बुलबुल की, है ना, पापा की बुलबुल। जी हाँ, बुलबुल का साइंटिफिक नेम होता है मोल पेस्टस कैफर। क्या होता है? मोल पेस्टस कैफर होता है। आगे चलते हैं, आगे बात करेंगे कोयल की, आगे बात करेंगे कोयल की, है ना। तो बच्चा कोयल जो होती है ये एकदम काली होती है, ठीक है, लेकिन आवाज बहुत ही मीठी है ना। फिर तोते से बोली मैना, है ना, कोयल सी तेरी बोली। जी हाँ, ये वही कोयल है जिसकी आवाज बहुत सुरीली होती है, ये कुछ कुछ कौए की तरह दिखती है। अब कौए और कोयल के बारे में एक बात जान लो। जी हाँ, कौए और कोयल के बारे में, कौए और कोयल के जो अंडे होते हैं वो बिल्कुल सेम दिखते हैं। जी हाँ, कौए और कोयल के अंडे बहुत सेम होते हैं। कोयल कभी अपना घोंसला नहीं बनाती, वह हमेशा अपने अंडे कौए के घोंसले में देती है, बिकॉज इनके अंडे एक जैसे होते हैं तो बेचारा कौवा कंफ्यूज हो जाता है कि ये मेरे अंडे हैं या पड़ोसन के अंडे हैं, ठीक है।
जी हाँ, तो बच्चा यह है हमारे कोयल का साइंटिफिक नेम। अब हम बात करेंगे पीजन का। ये सी आई एस एफ का पूछा गया क्वेश्चन था कि कबूतर का साइंटिफिक नेम क्या होता है? कोलुम्बा लिविया। क्या होता है? कोलुम्बा लिविया। वल्चर, जी हाँ, वल्चर क्या है बच्चा? ये एक अच्छा डिकम्पोजर है। जी हाँ, ये एक अच्छा डिकम्पोजर है जो वेस्ट को खा के क्या करता है मेरे बच्चा? डिकम्पोज कर देता है। इंडियन वल्चर का नाम होता है जिपेस इंडिकस। क्या होता है? जिपेस इंडिकस इंडियन वल्चर का नाम पाया जाता है। चलो जी आगे देखते हैं इंडियन कुकू। इंडियन कुकू का नाम क्या होता है बच्चा? क्यूकुलस माइक्रोपेट्रस। जी हाँ, क्यूकुलस माइक्रोपेट्रस। अब हम बात करेंगे डोडो की। ये इंडियन ब्रीड नहीं है, ये फॉरेन ब्रीड है, ये इंडिया में नहीं पाई जाएगी। डोडो का नाम होता है रेफिडे कोलम्बी फॉर्म्स। क्या होता है बच्चा? रेफिडे कोलम्बी फॉर्म्स। अब हम बात करेंगे डोव की। ये इंडिया में देखा जाता है और ये क्या है मेरे बच्चा? इसे बोलते हैं व्हाइट पीजन। जी हाँ, यही है कबूतर, जा जा जा। जी हाँ, यही है आपका व्हाइट पीजन, सफेद कबूतर। कोलम्बिडे कोलम्बी फॉर्म्स, कोलम्बिडे कोलम्बी फॉर्म्स सफेद कबूतर का नाम है। आगे देखते हैं डक। जी हाँ, डक जो होता है इसके झिल्लीदार पैर होते हैं ताकि पानी में तैर सके। इसका नाम होता है एंटाडीए एंसीफॉर्म्स। क्या होता है मेरे बच्चा? एंटाडीए एंसीफॉर्म्स। एन के चौधरी है, यहाँ पे चौधरी अलग से भी है, सोनाली भी है, लकी भी है, इशिका भी है। बहुत बढ़िया। चलिए जी, अब आप मुझे बताएंगे यहाँ पे ईगल जो है बच्चा, ईगल जो है इसका साइंटिफिक नेम क्या है? जल्दी से बताइए मेरे बच्चा, ईगल का साइंटिफिक नेम क्या है? आपके आगे लिखा है और बिल्कुल जी मैं एकदम बोर्ड से साइड हूँ ताकि आप मुझे बता पाए। चलो जी बताइए बच्चा, ईगल का साइंटिफिक नेम क्या है? बिल्कुल जी मैम, एक्यूला एसिपिट्रिडे, एक्यूला एसिपिट्रिडे। चलिए जी, अब हम बात करेंगे ह्यूमिंग बर्ड। इसको बोलते हैं वर्ल्ड स्मॉलेस्ट बर्ड, दुनिया की सबसे छोटी पक्षी है आपकी ह्यूमिंग बर्ड। इसका नाम है ट्रियो चिल्डे। जी हाँ, ट्रियो चिलिडे एपिडोफॉर्म्स। ठीक है, एपिडियोफॉर्म्स। अगला देखते हैं, अगला क्या जाएगा? कीवी। जी हाँ, कीवी को क्या बोलते हैं? अगर हम बात करेंगे कीवी की और ऑस्ट्रिच की तो ये होते हैं फ्लाइटलेस बर्ड। जी हाँ, फ्लाइटलेस बर्ड जो उड़ नहीं सकते। जी हाँ, यह फ्लाइटलेस बर्ड होते हैं कीवी। बच्चा एप्ट्रिक्स एप्ट्रीजीफॉर्म्स, एप्ट्रिक्स एप्ट्रीजीफॉर्म्स। अगर बात करेंगे ऑस्ट्रिच की तो ऑस्ट्रिच का जो अंडा होता है इसे बोलते हैं वर्ल्ड्स।
largest egg. जी हाँ, दुनिया का सबसे बड़ा अंडा किसका है? जी हाँ, दुनिया का सबसे बड़ा अंडा ओस्ट्रिच का अंडा होता है, है ना। जी हाँ, ये रेगिस्तान में पाए जाते हैं। ये कहाँ पाए जाएंगे? रेगिस्तान में पाए जाते हैं। ये इंसान को देखते हैं, उनको चोच मार मार के, मार मार के क्या कर देते हैं? मार देते हैं। ऑस्ट्रिच का साइंटिफिक नेम होता है स्ट्रूथियो कैमेलस, क्योंकि ये रेगिस्तान में पाया जाएगा इसलिए कैमेलस लिखा है। आप लोग देख पा रहे हैं कि एनिमल्स के साइंटिफिक नेम उस उनके पाए गए इलाके और उनके किए जाने वाले काम पे। रेगिस्तान में जो पाए गए हैं, जो जैसे कि ऊंट की तरह कुछ काम करेगा तो उसको भी क्या बोल दिया मेरे बच्चा? कैमेलस का नाम दे दिया गया है। जी हाँ, peacock, मोर किसको नहीं पसंद। इसका साइंटिफिक नेम CDS के एग्जाम में आया था, पावा सिट्रेटस। जी हाँ, पावा सिट्रेटस जो है ये आपके मोर का साइंटिफिक नेम है। ठीक है जी, आगे पढ़ते हैं पेंगुइन। पेंगुइन जो है मेरे बच्चा ये भी कहाँ पाई जाती है? ये आपके साउथ पोल में पाई जाती है। जी हाँ, ये साउथ पोल में पाई जाएगी। ये भी फ्लाइटलेस बर्ड है। कैसी है मेरे बच्चा? ना उड़ने वाली पक्षी है ना। चलती कैसे है, है ना। जी हाँ, पेंगुइन बहुत प्यारे प्यारे होते हैं बच्चा। ये साउथ पोल में पाए जाते हैं और नॉर्थ पोल में पोलर बियर पाए जाते हैं। और पेंगुइन जो होती है यह भी एक फ्लाइटलेस बर्ड है। जी हाँ, पेंटागोनिका स्फेंसीफॉर्म्स ये इसका साइंटिफिक नेम है। अब हम बात करेंगे स्वान की। स्वान जो है आप लोगों ने कहीं ना कहीं अपनी ड्राइंग में जरूर बनाया होगा और यही स्वान आप हमेशा बनाते भी होंगे। इसका साइंटिफिक नेम होता है बच्चा इग्नस कोसोरबा, इग्नस कोस्कोबा। ठीक है, चलो जी, तो मुझे लगता है कि ये साइंटिफिक नेम आपके डन हो चुके हैं बच्चा। यहाँ से या तो एक एनिमल का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा या फिर एक बर्ड का क्वेश्चन आपके एग्जाम पे आएगा। और बच्चा जितने मैंने आपको एनिमल्स कराए हैं, जितने मैंने आपको बर्ड्स कराए हैं, इनमें से बहुत सारे एनिमल्स और बर्ड्स एग्जाम में पूछे गए हैं, चाहे वो आपका एनडीए का एग्जाम हो, चाहे वो आपका आर्मी का हो, चाहे वो वाई ग्रुप का हो, चाहे वो बीएसएफ हो, सीआईएसएफ हो, CDS हो, एनडीए हो। तो ये स्टैटिक साइंस जो है हम लोग पढ़ रहे हैं, ये सभी डिफेंस एग्जामिनेशंस के लिए, ठीक है। चलो जी, चलिए जी, सो यहाँ तक सब हम लोगों ने कवर किया है। अगर आप लोग चाहते हैं मेरे बच्चा कि ये पीडीएफ आपको मिले, सो गाइस सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको ऐप डाउनलोड करके, जी हाँ बच्चा, आपको ऐप डाउनलोड करके हमारे वर्टिकल डिफेंस को ज्वाइन करना है, ठीक है। और फिर आपको जाना है मेरे ग्रुप Niharika Maam साइंस में, और इस ग्रुप के अंदर आपको ये पीडीएफ मिलेगा। इसके साथ साथ जो बच्चे आर्मी की तैयारी कर रहे हैं, जो एयरफोर्स की तैयारी कर रहे हैं बच्चा, उनके न्यू न्यू बैच हमारे पास में आ चुके हैं। बिको अब तो हमें पता है कि भाई आज इस महीने का आखिरी दिन है और इस महीने के आखिरी दिन में आप सबको सुबह से पता चल चुका है कि क्या है, इस टाइम डबल वैलिडिटी चल रही है। तो डिफेंस का अगर आप जवान मेगा पैक लेते हैं जो कि आपकी एयरफोर्स की और पैरामिलिट्री की तैयारी कराता है, तो मेरे बच्चा इसमें अगर आप छह महीने के लिए लेंगे तो छह महीने का जो आपका पैक है वो साल भर के लिए मिलेगा। और बच्चा इसको डिस्काउंट लेने के लिए Y four three one code आप लगा सकते हैं। तो सिर्फ हजार रुपए में साल भर के लिए एयरफोर्स, बीएसएफ, सीआईएसएफ सारे बैच मिल रहे हैं भाई। इससे सस्ता और क्या चाहिए। एक पिज्जा खाने जाओगे ना बारह सौ तेरह सौ रुपये ठीक जाएंगे डबल चीज में, वो भी मीडियम में। और सिर्फ हज-, आपको यहाँ मिल जाएगा मैक्सिमम, मैक्सिमम ये आपको दिख रहा है ना सोलह सौ, तो सोलह सौ में मान लो आपको साढ़े पंद्रह सौ में, तो साढ़े पंद्रह सौ के अराउंड आपको ये बैच देखने को मिल जाएगा क्योंकि यहाँ पे डिस्काउंट मिलेगा। तो लगभग साढ़े पंद्रह सौ में आपको ये बैच मिल रहा है और बारह सौ का पिज्जा आता है। तो बच्चा ये जो बैच है आपको क्या करेगा, इस बैच में आपको सारे X group, Y group, CRPF, CISF, BSF सारे एग्जाम्स मिलेंगे। उसके साथ आपको मिलेंगी मॉक टेस्ट। क्या मिलेंगे आपको? सारे के सारे मॉक टेस्ट मिलेंगे और सारी की सारी क्या मिलेंगी मेरे बच्चा, ई बुक्स भी मिलेंगी, सारी की सारी ई बुक्स भी मिलेंगी। तो बहुत कुछ मिलने वाला है आपको यहाँ पे। प्लीज सब लोग अच्छे से तैयारी कर लीजिए इस चीज की, ठीक है जी हाँ। और जल्दी से आप लोग डबल वैलिडिटी में कोड लगाइए वाई फोर थ्री वन और जल्दी से बैच को परचेज कर लीजिए। तो आज की इस क्लास को हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। मैंने आज आपको पढ़ा दिए साइंटिफिक नेम। अब हम कल क्या पढ़ेंगे, हम कल पढ़ेंगे जो ये जानवर है इनको कहाँ रखा जाता है, जितनी भी हमारी नेशनल जितनी भी हमारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, जी हाँ, जो हमारे वन्य विभाग है वो हम पढ़ेंगे कल। तो कल हम पढ़ेंगे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। कल हम क्या पढ़ेंगे गाइस, कल हम पढ़ेंगे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो मैंने बता दी कि कल हम क्या पढ़ने वाले हैं। अब आपको आना है, पढ़ना है और ज्वाइन करना है। सो क्लास को प्लीज लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। बहुत मेहनत से, बहुत हिम्मत करके और बहुत ही बहुत ज़्यादा रियली एक ग्रेट कंटेंट के साथ मैं आती हूँ, ठीक है। बिकॉज क्वेश्चन आंसर्स तो हर कोई पढ़ लेगा, लेकिन थ्योरी पढ़ने में बच्चे बहुत नाक मारते हैं। बट गाइस जैसा कि वादा किया है, पहले मैं आपको थ्योरी कवर कराऊंगी, ठीक है। So do like and share guys. मिलते हैं कल आप लोगों से वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और बायो रिजर्व्स के साथ। जब तक के लिए जय हिंद। एंड डबल वैलिडिटी में अभी के अभी लगाइए कोड वाई फोर थ्री वन और जल्दी से परचेज कीजिए। जय हिंद मेरे बच्चा।